पॉस्बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स, आबुलेन, मेरत MLC स्थान्य निकाई के प्रतियाश्यों के नाम भाजपा ने घोशित किये तो यह तो साफ संदेश चला गया कि अब योगी सरकार में ब्राहमनों को भी उचित प्रतिनेदित मिलने जा रहा है मेरत काजियाबाज सीट से भाजपाने शिक्षावीर धर्मेंदर भार्दवाज को मैदान में उतारते हुए यह साफ संकेत देवी दिये मेरत सहरनपुर सना तक विधान परिशत के चुनाव में 22,000 से जादे वोट पतोर निर्दलिया उमीदवार प्राप्त कर धर्मेंदर भार्दवाज ने ब्राहमनों की राजनिती में अपना दबदबा साबित कर दिया था 2014 में हुए इस चुनाव में वह मात्र 800 वोटों से इस शित्र के दिगज नेता हेम सिंग पुनिर से हार गए थे ब्राहमन राजनिती को नया मोड देते हुए जैसी ही धर्मेंदर भार्दवाज के नाम की घोशला हुई तो भाजपायों के चेरे खेल हुटे मैं हूँ रवी शर्मा और आप तेख रहे हैं 1stby.tv दरअसल शिक्षाविद होते हुए धर्मेंदर भार्दवाज विभिन समाजी कारियों में बराबर जुड़े रहे हैं कोविट काल में उनका नाम एक बड़े समाज सेवी के रूप में सामने आये था कोविट के शिकार हुए लोगों के अर्शित बच्चों को फीस माफी से लेकर करीब 20 लाख रुपे का अपने माहवीर आयर्वेदिक मेडिकल कॉलीज में बने काले का उन्होंने वितरण कर लोगों की उम्मिनिटी बढ़ाने का काम किया था इसी दोरान 11 लाख रुपे PMKS फंड में भी उन्होंने दिये थे 43 केंद्रों पर होने वाले मदान में 4257 जन प्रतिनी थी यानि ग्राम परधान नगर पंचायत नगर पाली का नगर निगम के सदस्य वे अध्यक्ष छेतर पंचायत सदस्य प्रमुख चावनी परिशर सदस्य विधायक वे सांसत आदी मदान करेंगे कल सोमवार को नामंकन का आखरी दिन है कल धर्मेंदर भारद्वाज नामंकन पत्र भी दाखिल करेंगे अभी तक 43 लोग नामंकन पत्र प्राप्त कर चुके हैं जिस तरह हाल ही में वे पंचाय चुनाओं में भाजपा ने जिस तरह का प्रदर्शन के हाई उसे देखते हुए दर्मेंदर भारद्वाज की जीत भी तैमानी जा रही है इस खबर में फिलालित नहीं आप देखते हैं फास्ट भाइट डॉट टीवे नमस्कार